हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपके साथ namak pare ki recipe शेयर कर रही हूँ। ये snacks की रेसिपी है, इसे आप बना के एक महीने तक यूज़ भी कर सकते हैं। ये namak pare आज मैं शंख के शेप में बना रही हूँ, जो एकदम यूनिक से डिफरेंट शेप में दिखते हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। हालांकि मैंने ये वीडियो दिवाली से पहले बनाया था, बट मैं आपके साथ ये आपके शेयर नहीं कर पाई थी, तो आज मैं इसे शेयर कर रही हूँ आपके साथ। तो namak pare बनाने के लिए सबसे पहले मैंने हाफ़ टी स्पून जितना हल्दी लिया है। एक कोई भी बाउल में हल्दी डाल दें और उसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे एक कप जितना। तो मैंने ये एक कप में हाफ़ कप जितना, सॉरी एक कप में हाफ़ चम्मच जितना मैंने ये चीनी डाल के घोल लिया है। और अब namak pare के लिए हम आटा लगाएंगे। आटा लगाने के लिए मैंने ये कटोरी से नाप के मैंने ये maida लिया है। आप यहाँ पे आटे का भी यूज़ कर सकते हैं, आटे के भी namak pare बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो मैंने यह तीन कटोरी जितना मैंने maida लिया है। अब इसके अंदर स्वाद के अनुसार namak ऐड कर लेंगे। और अब मैं इसके अंदर kalonji डाल रही हूँ। Kalonji से ये namak pare बहुत ही सुंदर दिखते हैं। ये ब्लैक कलर की होती है kalonji, तो ये बहुत ही सुंदर दिखती है। और इसमें साथ में वन टीस्पून जितना मैं ajwain को हाथ से मसल के डाल रही हूँ, जिसमें ajwain में mathri में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और अब इसके अंदर मोइन के लिए हम oil डालेंगे। ये करीब थ्री टीस्पून के करीब ये oil है, वो हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके मुट्ठी बंद मोइन लगा लेंगे। Mathri के लिए हमें मुट्ठी बंद मोइन चाहिए होता है। ये हम चाहे कोई भी mathri बना रहे हो, उसमें हमें मुट्ठी बंद मोइन चाहिए। ये देखिए इस तरीके का मुट्ठी बंद मोइन होना चाहिए। और अब हम इसका एक आटा लगाएंगे। हमें यहाँ पे मीडियम सख्त आटा लगाना है। उसके लिए हमने जो ये पहले namak सॉरी हल्दी का पानी जो बना के रखा था, उससे ही हमें आटे को गूँथना है, जिससे क्या होता है इसमें बहुत ही अच्छा कलर आता है। अगर हम डायरेक्ट आटे के अंदर हल्दी डाल के मिलाते हैं तो वो हल्दी अच्छे से मिक्स नहीं होती है पूरे आटे के अंदर, maida के अंदर। तो इसलिए हमें इसे पानी के घोल में, पानी का घोल बना के फिर इसमें डालना चाहिए, जिससे कि ये इक्वली पूरे आटे में लग जाती है हल्दी और इसका बहुत ही अच्छा कलर आता है। ये देखिए, तो मैंने इस तरीके से ये हल्दी वाले पानी से मैंने आटा लगा लिया है। ये थोड़ा सा पानी बच गया है हल्दी का, इसे मैं बाद में कोई सब्जी बनाने में यूज़ कर लूँगी, हमें इसे फेंकना नहीं है। और अब आटे को हमें ढक कर इसे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है। जब ये 10 से 15 मिनट बाद आटा सेट हो जाए तब हम इसे फिर से एक बार अच्छे से मथ लेंगे। और अब हम इसे लोया बनाएंगे। हमें यहाँ पे इसकी जैसे हम पराठे बनाते हैं उस साइज़ की हमें लोया बना के तैयार करनी है। ये देखिए, हमने जो सख्त आटा लगाया था सेमी टाइट, हमें इसी तरीके का आटा होना चाहिए।
और अब हम इसकी पराठे की साइज़ की लोइयाँ बनाएंगे। ज़्यादा मोटी या पतली नहीं बनानी है। अगर आप इसे प्लेटफॉर्म पे बेल रहे हैं तो थोड़ी मोटी बना के भी बेल सकते हैं। हमें इसे रोटी की साइज़ का बेलना है। ये देखिए, जितना रोटी होता है पतला उतना ही करना है, ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है और एकदम ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है। जैसी रोटी बेलते हैं उस साइज़ का हमें बेल लेना है। और अब हमें इसका स्क्वायर शेप चाहिए, तो उसके लिए मैं साइड के इसके कॉर्नर्स कट कर लूँगी, क्योंकि हमें जो शंख का शेप बनाना है mathri का, ये शक्कर namak pare का, उसके लिए हमें स्क्वायर शेप में इसे कट करना है। तो अब मैंने ये स्क्वायर शेप में कट कर लिया है। अब हम इसके फिर से छोटे-छोटे स्क्वायर शेप में इसके कट कर देंगे। जैसे हम आ, कोई बर्फ़ी या बनाते हैं उसमें जैसे जो साइज़ का हम स्क्वायर शेप में बर्फ़ी को कट करते हैं उस साइज़ के हमें इसके पीसेस चाहिए। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने स्क्वायर शेप में इसे कट कर लिया है। अब हम इसके namak pare बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने एक टुकड़ा उठा लिया है और इसके जो कॉर्नर्स हैं, जो सामने सामने वाले कॉर्नर्स हैं, उन्हें हमें आपस में चिपकाना है। ये देखिए, इस तरीके से हम इन्हें चिपका लेंगे। अच्छे से सील करना है ताकि ये खुले नहीं फ्राई करते समय। और जो दूसरे कॉर्नर है उसे ऑपोजिट साइड में इस तरीके से घुमा कर उसे चिपका लेना है। तो ये देखिए, इस तरीके से हमारे यूनिक से शंख शेप में ये namak pare बन चुके हैं। ये देखिए, मैं एक फिर से आपको बना के दिखाती हूँ। हमें इसके सामने वाले कॉर्नर्स को चिपकाना है और दूसरे जो कॉर्नर्स है उसे ऑपोजिट साइड में चिपकाना है। तो ये हमारा ये यूनिक सा शंख शेप में ये namak pare बनके तैयार हो जाएंगे। ये शेप कुछ अलग दिखता है तो बच्चों को ये बहुत ही पसंद आता है और इसे थोड़ा सा बनाने में ज़रूर समय लगता है, लेकिन ये दिखने में बहुत ही यूनिक लगता है। अगर आप चाहो तो इसे बच्चों को भी बनाने के लिए दे सकते हैं। बच्चों को इस तरीके से बनाना बहुत ही अच्छा लगता है। मेरे बेटे ने भी इसमें बनाने के लिए मेरी हेल्प की है, <laughs> उसे भी बहुत मज़ा आ रहा था इसे बनाने में। और ये देखिए, इस तरीके से हम ये सारे शेप बना लेंगे जो एकदम यूनिक से लगेंगे। आप जब कभी किसी के सामने ये सर्व करोगे कोई नाश्ते के रूप में, तो वो एक बार ज़रूर पूछेंगे कि ये आपने क्या बनाया है, क्योंकि देख के कोई नहीं बोलेगा कि आपने ये namak pare बनाए हैं। एकदम अलग शेप और अलग सा कुछ दिखता है ये। तो ये देखिए, मैंने ये सारे अभी namak pare बना के तैयार कर लिए हैं और अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने oil को गर्म कर लिया था। हमें मीडियम हॉट oil चाहिए यहाँ इसे फ्राई करने के लिए। हम एक छोटा सा टुकड़ा डाल के चेक कर लेंगे कि oil कितना गर्म है और इसके अंदर हमने जो ये namak pare बना के रखे हैं हम इसे फ्राई कर लेंगे। एक बार में जितने namak pare आ सकते हैं उतने ही डालें, ज़्यादा ओवर नहीं डालें। और हमें इसे जब बनाते हैं namak pare ये शंख शेप में, तब हमें इसे थोड़ा सा अच्छे से सील करना चाहिए जिससे कि ये खुले नहीं। ये देखिए, कोई कोई मेरा भी जो अच्छे से सील नहीं हुए थे उसके ये देखिए कॉर्नर्स खुल चुके हैं।
और जब ये एक साइड से हल्के सुनहरे हो जाएंगे तब हम इसे पलट लेंगे। और जब ये दोनों साइड से अच्छे से सुनहरा सा कलर आ जाए, इसके अंदर ये पक जाए, कुरकुरे से हो जाए खस्ता, तब हम इसे निकाल देंगे एक अलग बर्तन में। आप चाहे तो इसे कोई टिश्यू पेपर या कपड़े पे किसी पे भी निकाल सकते हैं जिसमें एक्स्ट्रा जो oil हो वो अच्छे से सोक कर ले। और जो हमारे बाकी जो namak pare बच चुके हैं उन्हें भी हम oil में फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे हमें मीडियम से लो फ्लेम पे ही इन्हें फ्राई करना है ताकि ये अंदर तक अच्छे से पक सके। और ये देखिए हमारे ये शंख शेप में namak pare बनके तैयार हो चुके हैं। आप इसे बच्चों को बना के टिफ़िन में भी snacks के रूप में इसे दे सकते हैं या फिर आप टी टाइम में भी इसे चाय के साथ भी इसका एंजॉय कर सकते हैं। ये शंख शेप में बिल्कुल यूनिक से लगते हैं ये namak pare और ये बहुत ही खस्ता बनते हैं। हम सिंपल शेप में तो हमेशा ही बनाते हैं namak pare, लेकिन एक बार आप इस तरीके से शंख शेप में बनाएं, बच्चों को और बड़ों को सबको ये, ये एकदम डिफरेंट और यूनिक से बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो इस अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.